नमस्कार दोस्तों, bar to bench academy में आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अध्याय एक की धारा एक से तीन के विषय में। दोस्तों, इस संहिता के पारित होने से पहले उत्तर प्रदेश में राजस्व विधि से संबंधित बहुत सारे विधान लागू थे। उनमें से कुछ अधिनियम तो ब्रिटिश शासन के दौरान अधिनियमित किए गए थे। उन अधिनियमों के काफ़ी उपबंध अप्रचलित भी हो गए थे। दूसरे, इन अधिनियमों के कुछ उपबंध आपस में एक दूसरे से असंगत भी थे। इसीलिए इन परिस्थितियों में इन सभी अधिनियमों के सारे रेलिवेंट प्रोविजंस को एक जगह इकट्ठा करना आवश्यक हो गया था। तो जब इनको एक जगह इकट्ठा किया गया तो वही उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 आपके सामने प्रकट हुई। दोस्तों, भारत का संविधान के अनुच्छेद 201 के अधीन राष्ट्रपति महोदय ने उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता विधेयक 2006 पर दिनांक 29 नवंबर 2012 को अनुमति प्रदान की और फिर यह उत्तर प्रदेश अधिनियम संख्या 8 सन 2012 के रूप में सर्वसाधारण के समक्ष प्रकाशित किया गया। ये अधिनियम उत्तर प्रदेश राज्य में भू खातेदारी और भू राजस्व से संबंधित विधियों का समेकन एवं संशोधन करने और उनसे संबंधित एवं आनुषंगिक विषयों की व्यवस्था करने के लिए बनाया गया है। दोस्तों, इस अधिनियम में 16 अध्याय हैं, 234 धाराएँ हैं और चार अनुसूची हैं, जिन पर हम आगे बात करेंगे। अब आप आइए उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अध्याय एक की धारा एक पर। धारा एक संक्षिप्त नाम, विस्तार और प्रारंभ का वर्णन करती है। धारा एक की उपधारा एक में यह कहा गया है कि यह अधिनियम उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 कहा जाएगा। उपधारा दो ये कहती है कि इसका विस्तार संपूर्ण उत्तर प्रदेश में होगा और उपधारा तीन ये कहती है कि यह राजस्व संहिता ऐसे दिनांक को प्रवृत्त होगी जैसा राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा नियत करे और विभिन्न क्षेत्रों के लिए या फिर इस संहिता के विभिन्न उपबंधों के लिए विभिन्न दिनांक नियत किए जा सकते हैं।
दोस्तों, अब इसके लागू होने की तिथि के संदर्भ में बात करते हैं। इसके कुछ प्रावधानों को 18 दिसंबर 2015 से तथा शेष प्रावधानों को 11 फरवरी 2016 से लागू किया गया है। अब आते हैं संहिता की धारा दो पर। धारा दो कोर्ट की एप्लीकेबिलिटी का वर्णन करती है कि अध्याय आठ और नौ को छोड़कर इस संहिता के समस्त उपबंध संपूर्ण उत्तर प्रदेश में लागू होंगे। अब आपको दोस्तों बड़े ध्यान से सुनना है। धारा दो कह रही है कि अध्याय आठ और नौ को छोड़कर इस संहिता के सारे उपबंध संपूर्ण उत्तर प्रदेश में लागू होंगे। तो इस अध्याय आठ में क्या है? अध्याय आठ में है ग्राम पंचायत या अन्य स्थानीय प्राधिकरणों द्वारा भूमि और अन्य संपत्तियों का प्रबंधन। और अध्याय नौ में क्या है? खाता यानी कि टेन्योर्स के बारे में। फिर आगे ये धारा दो कह रही है कि यह अध्याय आठ और अध्याय नौ ऐसे क्षेत्रों में लागू होंगे जिन पर प्रथम अनुसूची के क्रम संख्या 19 और 25 पर विनिर्दिष्ट कोई अधिनियम इस संहिता द्वारा उनके निरसन के ठीक पूर्ववर्ती दिनांक को लागू था। क्या आपकी समझ में आ रही है ये बात कि ये क्या कहना चाह रहे हैं? अब आप अपना बेयर एक्ट खोलकर उसमें फर्स्ट शेड्यूल निकालिए और उसमें सीरियल नंबर 19 ढूंढिए। तो सीरियल नंबर 19 पर आपको पता है क्या लिखा मिलेगा? The Uttar Pradesh Zamindari abolition and land reforms act 1950। ठीक, और सीरियल नंबर 25 पर जब आप देखेंगे तो आपको वहां पर लिखा मिलेगा the Uttar Pradesh urban areas Zamindari abolition and land reforms act 1956। अब आप ये बताइए कि क्या आपको कुछ समझ में आया ये धारा दो क्या कह रही है? ये धारा दो ये कह रही है कि जो ये चैप्टर आठ और नौ हैं यह उन क्षेत्रों में लागू होगा जिन पर फर्स्ट शेड्यूल के सीरियल नंबर 19 और 25 पर जो एक्ट लिखे हुए हैं वह इस संहिता द्वारा उनके निरसन किए जाने से ठीक पहले लागू थे।
आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ या मैं और आपको गहराई में ले चलूं? अब आप लोग ऐसा कीजिए, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 की धारा 230 खोलिए बेयर एक्ट में। अब ये धारा 230 निरसन के बारे में बात कर रही है। तो धारा 230 क्या कह रही है कि प्रथम अनुसूची में विनिर्दिष्ट अधिनियम एतद द्वारा निरसित किए जाते हैं। यानी कि आपने जो प्रथम अनुसूची खोली थी उसमें जो एक्ट के नाम लिखे हुए हैं वह धारा 230 के द्वारा निरसित किए जा रहे हैं। और इस प्रथम अनुसूची में जो जो अधिनियम निरसित किए गए हैं उनकी पूरी एक लिस्ट दी हुई है। आपको ध्यान होगा, मैंने शुरू में ही आपसे कहा था कि इस संहिता के पारित होने से पहले उत्तर प्रदेश में राजस्व विधि से संबंधित बहुत सारे विधान लागू थे। तो यह लिस्ट आप देख लीजिए एक्ट्स की फर्स्ट शेड्यूल में, और फिर उन सारे अधिनियमों के जो जो रेलिवेंट प्रोविजंस थे उनको एक जगह इकट्ठा करके ही यह राजस्व संहिता बनाई गई है। देखिए, आपके एच जे एस और पी सी एस जे में भी इस राजस्व संहिता 2006 के आने से पहले UP Z A and land reforms act ही तो आपके सिलेबस में थे, उसी को हटाकर ये नई Revenue Code 2006 आपके नए सिलेबस में लाई गई है। तो इसे याद रखने में तो कोई दिक्कत होनी ही नहीं चाहिए आपको। दूसरे, इसमें आपको बस चैप्टर 8 और 9 तथा सीरियल नंबर 19 और 25 याद रखना है। आपको बस ये ध्यान रखना है ताकि अगर प्री में पूछ ले तो आप चैप्टर 8 और 9 तथा सीरियल नंबर 19 और 25 पर टिक कर दें। ठीक है, अब आइए धारा 3 पर। धारा 3 कोई बहुत इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन आप पढ़ लीजिए, वरना आपको लगेगा कि पता नहीं इसमें क्या महत्वपूर्ण बात थी और छूट गई। इस धारा 3 की उपधारा 1 बस इतना कह रही है कि इस संहिता के लागू होने के बाद UP के राज्य क्षेत्र में कोई नया क्षेत्र सम्मिलित कर लिया जाए तो क्या होगा। तो उस स्थिति में राज्य सरकार एक अधिसूचना लाके ऐसे क्षेत्र में इस संहिता का संपूर्ण या कोई उपबंध विस्तारित कर सकेगी। अब आपको इस धारा का कोई लॉजिक समझ में आ रहा है? देखिए, उत्तर प्रदेश राज्य का पुनर्गठन किए जाने का दसियों सालों से बात चल रही है कि एमपी, UP एटसेट्रा के एरियाज में से कुछ बुंदेलखंड वगैरह के एरियाज लेके UP का पुनर्गठन किया जाए।
तो आप सरकार की दूर की सोच देखिए कि सरकारें कितना दूर की सोचती हैं कि भविष्य में अगर कभी UP में कोई नया क्षेत्र सम्मिलित किया जाता है तो यहाँ धारा तीन ने ये पावर पहले से दे रखी है कि राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा ऐसे क्षेत्र में इस संपूर्ण संहिता को या फिर इसके कुछ उपबंधों को वहाँ पर भी विस्तारित कर सकती है। धारा तीन की उपधारा दो ये कह रही है कि जब ऐसी कोई अधिसूचना जारी की जाएगी तो उस क्षेत्र में इस प्रकार लागू उपबंधों से असंगत जितने भी अधिनियम, नियम या विनियम होंगे वो सब निरसित हुए समझ लिए जाएँगे। मतलब उन सब इनकंसिस्टेंट कानूनों का पत्ता साफ हो जाएगा जैसे ही ये राजस्व संहिता उस क्षेत्र में लागू होगी। और धारा तीन की उपधारा तीन के ये कह रही है कि जो अधिसूचना राज्य सरकार ने जारी की थी उसमें अगर कोई संशोधन या परिवर्तन करना आवश्यक हो तो राज्य सरकार फिर से एक नई अधिसूचना ले आएगी और फिर इस पश्चातवर्ती अधिसूचना द्वारा उपधारा एक में जारी अधिसूचना में संशोधन, उपांतरण या परिवर्तन राज्य सरकार कर सकती है। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरा आज का प्रयास अच्छा लगा होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे विधि के अन्य विद्यार्थियों तक आप ज़रूर पहुंचाइए। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए। धन्यवाद।